हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी अरबी के पत्तों के पकौड़ों की रेसिपी। गुजरात में इसे पात्रा कहते हैं और महाराष्ट्र में इसे आलू की वड़ी कहते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है और मैं आपको इसमें बताऊंगी किस तरीके से आप बनाएं कि एकदम परफेक्ट Alu vadi बने और बिल्कुल भी गले में खुजली नहीं लगेगी। आप इस तरह से बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनती है। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो इसके लिए हमने अरबी के पत्ते ले लिए हैं। तो ये इस तरह से पत्ते आते हैं इसके। तो मैंने इनको दो बार अच्छे से धो लिया है और ये पीछे जो डंडी होती है इसको हम इस तरह से काटेंगे और पूरा छील देंगे। तो डंडी मोटी हो तो इसे आप निकाल दें, वरना तो मोड़ेंगे ना जब हम इसे तो ये मुड़ेगा नहीं और पत्ता टूट जाएगा। तो ज़्यादा मोटी हो तो आप इसे निकाल दें। पत्ते अगर छोटे होंगे, सॉफ्ट होगी डंडी तो कोई बात नहीं। ये मैं एक दिन पहले लाई थी इसलिए ये सॉफ्ट सॉफ्ट हो गए हैं पत्ते, नहीं तो फ्रेश होते हैं तो ये अच्छे लगते हैं, काफ़ी कड़क से होते हैं पत्ते, तो बिल्कुल सॉफ्ट नहीं होंगे। तो एक दिन पहले लिए थे इसलिए थोड़े ये नरम पड़ गए हैं। तो ये मैंने पीछे से डंडियाँ हटा दी हैं। तो ये बड़े बड़े पत्ते हैं, बड़ा पत्ता हम नीचे रखेंगे और उसके ऊपर हम छोटे छोटे पत्ते रखेंगे। तो जो पीला हो गया हो ना पत्ता वो हटा दें आप, हरे हरे पत्ते ही इस्तेमाल में लें इसे बनाने के लिए। अब मैंने बेसन ले लिया है, इसके लिए करीब डेढ़ दो कप बेसन लें आप और उसमें हम एक चम्मच जीरा और लहसुन डाल देंगे पिसा हुआ। आप थोड़ा दरदरा हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं, थोड़ा मोटा मोटा मिर्ची काट कर डाल दें। एक चम्मच मैंने नमक डाल दिया है, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालें। एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है और एक चम्मच हमने धनिया पाउडर ले लिया है। तो ये आधा चम्मच मैंने इसमें अमचूर पाउडर डाला है। अमचूर की जगह पे आप नींबू का रस डाल सकते हैं। अब इन सब चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। तो आप भुने हुए जीरा भी डाल सकते हैं इसमें। मैंने लहसुन और जीरा पीस लिया था। अगर आप सिर्फ लहसुन डालना चाह रहे हैं, लहसुन और हरी मिर्च को दरदरा पीस लें और जीरा आप भुना हुआ जीरा पाउडर डाल दें। अब ये मैंने हरा धनिया काट कर डाल दिया है इसमें और इसके बाद इसमें हम दो चुटकी हींग डाल देंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर बैटर बनाएंगे। इसका गाढ़ा बैटर बनाना है हमको, तो थोड़ा ही पानी डालें आप पहले। अगर पतला हो गया बैटर तो आप जब पत्तों पे लगाएंगे तो वो अच्छे से स्टिक नहीं होगा पत्तों पे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसका गाढ़ा बैटर लगाएंगे। तो ये एकदम परफेक्ट है। अब इसमें थोड़ा सा भी हम जो बेसन है, बेसन मोटा-मोटा नहीं है ना होना चाहिए, लम्स फ्री बैटर होना चाहिए एकदम। तो ये देखिए ये परफेक्ट है एकदम। बहुत ज़्यादा हमको इसको घोलना नहीं है और बहुत पतला नहीं करना है। अब ये हमने अरबी के पत्ते ले लिए हैं। इन पत्तों को हम प्लेट पे ले लेंगे, एक प्लेट पे। तो पहले हम बड़ा पत्ता लेंगे, बड़े पत्ते पे हम इस तरह से बेसन को लगा देंगे। तो ये देखिए इतना गाढ़ा बेसन है कि आप जब हाथ से लगाएंगे तो आसानी से पत्ते से चिपक रहा है बेसन। अगर पतला होगा ना तो वो बेसन इस पे चिपकेगा नहीं और जब हम इसको रोल करेंगे ना तो वो बेसन अच्छा नहीं बनेगा, मतलब ये जो हम इसको गोल गोल बनाएंगे तब ये बनेगा नहीं।
अब एक बार हमने बेसन लगाने के बाद में दोबारा से दूसरा पत्ता रख दिया है इसके ऊपर। तो एक बार में हम करीब चार पाँच पत्ते लगाएंगे। तो अब ये ऊपर नीचे उल्टा सीधा करके पत्ता लगाएं आप। तो ये मैंने दूसरा पत्ता लगा दिया है छोटे साइज़ का। अब दूसरा हमने उल्टा करके लगाया है पत्ता। इसी तरह से हम बेसन चिपकाते जाएंगे। आपकी मर्ज़ी है, आप चाहें तो थोड़ा कम बेसन लगाएं। मैंने अच्छे से इसको कोट कर दिया है पत्तियों को बेसन से। अब इस तरह से हम थोड़ा नीचे से फोल्ड कर देंगे पहले। इस तरह से नीचे से फोल्ड करेंगे पत्तियों को। देखिए नीचे मैंने ज़्यादा बेसन नहीं लगाया है। अब इस पर हल्का सा बेसन लगा देंगे नीचे से जहाँ से मोड़ा है हमने। फिर ये साइड से हम मोड़ देंगे पत्तों को, इस पर थोड़ा सा बेसन लगा देंगे। अब इसी तरह से हम इस तरफ से भी मोड़ेंगे। बस हल्के हाथ से बेसन लगाना है इस पर। अब ये ऊपर से हम रोल करते हुए लाएंगे और ऊपर वाले पे हमें बेसन नहीं लगाना है, तो टाइट करके आप इसे रोल करें तो ये अच्छे से एकदम रोल बन जाएगा और ये खुलेगा नहीं। तो ये देखिए ये बनकर बिल्कुल तैयार है। इसी तरह से हमने दूसरा रोल बना लिया है। पहले बड़ा पत्ता लिया था, फिर उस पर छोटे-छोटे पत्ते करके और हमने चार पांच पत्तों का एक रोल बनाया है। तो ये टोटल करीब बारह तेरह पत्ते थे, लेकिन दो तीन पीले हो गए थे, वो मैंने हटा दिए हैं। एकदम जो हरे पत्ते थे उनके मैंने ये रोल तैयार कर लिए हैं। अब एक कढ़ाई में मैंने पानी गर्म होने रख दिया है और उसमें नीचे छोटी सी कटोरी रख दी है और उसके ऊपर हम ये एक प्लेट रख देंगे। चाहे तो आप चल्ली के ऊपर ये स्टीम होने के लिए रख दें, तो मैंने ये प्लेट के ऊपर ही रख दिया है और इसे हम कवर होके पंद्रह मिनट तक इसको हम स्टीम होने देंगे। तो करीब पंद्रह मिनट में ये अच्छे से स्टीम हो जाएगा। और एक बार आप चाहें तो टूथपिक से चेक कर सकते हैं। टूथपिक डालकर निकाल कर देखें, बेसन नहीं चिपक रहा है, इसका मतलब ये एकदम परफेक्ट है। मैंने पंद्रह मिनट इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाया है, तो ये अच्छे से कुक हो गया था, अंदर तक बेसन बिल्कुल भी कच्चा नहीं था। तो आप इसे अच्छे से स्टीम करेंगे ना तो गले में खाते वक्त इससे खुजली नहीं लगेगी। तो ये बन गए हैं। अब इसको ठंडा करने के बाद में हम एक एक पत्ते पतले पतले स्ट्रिप्स काट लेंगे। तो ये आपकी चॉइस है, आप जितना मोटा काटना चाहें। तो मैंने ज़्यादा मोटे नहीं काटे हैं, ना ही ज़्यादा पतले करे हैं। तो ये आधा आधा इंच के गैप पे हमने इसको काट लिया है। तो ये देखिए कोई सा भी पत्ता कट आ, कटने पे टूट नहीं रहा है, परफेक्ट एकदम रोल बनकर तैयार है। तो जो पहले स्टार्टिंग का है वो पतला ये हिस्सा ऐसे काट देंगे हम इस तरफ से। फिर हम आधे आधे इंच के गैप पे इसको हम नाइफ़ से काट देंगे। तो ठंडा होकर आप काटेंगे ना तो ये आराम से कट जाएगा, कोई सा भी पत्ता टूटेगा नहीं। और ये देखिए एकदम पातरा एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। बेसन भी अच्छे से कोटिंग है और कोई सा भी पत्ता टूटा नहीं है। आप इसे चाहें तो ऐसे ही खाएं, लेकिन जो हम हैं इसको थोड़ा फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद में इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है।
तो ये देखिए एकदम परफेक्ट पात्रा बने हैं। अब मैं इसे थोड़ा फ्राई कर लूँगी। कढ़ाई में मैंने दो छोटे चम्मच तेल गरम कर लिया है। मैंने सरसों का तेल डाला है, आप जो भी तेल खाते हैं उसमें फ्राई कर लें। तो तेल डालने के बाद में मैंने ये सब पात्रा इसमें डाल दिए हैं एक एक करके, और ये बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होता है। ये चाहे तो आप नाश्ते में बनाएं या फिर खाने में लंच के टाइम पे आप बना सकते हैं, लंच या डिनर में दाल चावल रोटी सब्जी के साथ में आप इसे सर्व करें, बहुत ही बढ़िया लगता है। बच्चों को चाहें तो आप लंच बॉक्स में दें, कोई आ रहा हो तो आप नाश्ते में सर्व करें। एकदम परफेक्ट रेसिपी है ये नाश्ता, लंच और डिनर के लिए। आप किसी भी टाइम बना सकते हैं और बच्चों को ये बहुत ही पसंद आने वाली है। आप लंच बॉक्स में पैक करके दें, बहुत शौक़ से खाएंगे बच्चे। तो इसे अलट पलट कर हमने अच्छे से सेक लिया है। ये देखिए इस तरह से एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं और बहुत ही कम तेल लगा है, तो हेल्दी रेसिपी है एकदम ये। अब इसे बाकी के जो बचे थे वो मैंने डाल दिए हैं। तो एक बार में सारे ही सिक गए थे, दो तीन बचे थे वो मैंने बाद में कढ़ाई में डाल दिए हैं सेकने के लिए। अब ये एक एक करके हमने इसी तरह से फ्राई करके सारे निकाल दिए हैं। तो फ्राई करने में इसे मुश्किल से तीन मिनट लगे हैं, तीन चार मिनट, और ये एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार है। तो इसे हम सर्व करेंगे। मैंने इसे टोमेटो केचप के साथ सर्व किया है। आप इसे हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, या फिर आप दाल चावल खा रहे हैं तो उसके साथ में आप खाने के साथ रख सकते हैं, इसे रोटी सब्ज़ी के साथ सर्व कर सकते हैं। और आप सब्ज़ी बनाना चाह रहे हैं तो इसकी ग्रेवी बना लें आप प्याज टमाटर वाली, और उसमें आप ये डाल दें, बहुत ही बढ़िया है सब्ज़ी इसकी। तो मैंने तो ये नाश्ता तैयार किया है इसका, आप भी इसी तरह से बनाकर देखिएगा, बच्चे बड़े सभी को पसंद आने वाली है। एकदम चटपटा बनकर तैयार होता है ये। एक बार बनाएंगे ना तो नेक्स्ट टाइम आप इसी तरह से बनाएंगे। कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आपको मेरी ये पात्रा की रेसिपी। मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो, चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।